नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज का जो हमारा टॉपिक है यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है कि आप apni hindi kaise sudharen, how to improve your hindi. सबसे पहले तो मैं आप सबको जो दस हज़ार मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उन सबको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। हमारे इस यूट्यूब चैनल में कुल दस हज़ार सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, तो मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स को और अपने सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आप लोगों ने मेरे चैनल को यहां तक पहुंचाया और ढेर सारा प्यार दिया। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया उनसे भी मेरा अनुरोध है कि वे सब्सक्राइब कर लें। और आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि जो हिंदी की जो स्थिति है, खासकर मैं जो देखता हूँ छात्रों में हिंदी को लिखने और बोलने का जो तौर तरीका है उसमें सुधार की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। भले ही आप कोई भी भाषा भाषी हो, आपके लिए मेरा यह आज का लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आप apni hindi को कैसे इम्प्रूव करें। तो कुछ मैं आपको टिप्स दूंगा, कुछ मेरे अनुभव आपको बताऊंगा कि मैंने कैसे सीखा और क्या किया। तो चलिए, किसी भी भाषा को सीखने के चार लैंग्वेज स्किल्स होते हैं, भाषा कौशल होते हैं, क्योंकि भाषा जो होती है उसको हम अर्जित करते हैं, हम सीखते हैं, हम लर्न करते हैं। किसी भी भाषा को हम क्या है, सीखते हैं। जब एक बच्चा दुनिया में आता है तब उसमें बोलने की क्षमता विद्यमान होती है। कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जो किसी कारण से सुन नहीं पाते तो वो बोल भी नहीं पाते हैं। तो ये कुछ अपवाद स्वरूप परिस्थितियाँ हैं, दुर्भाग्यवश ऐसा होता है। लेकिन अधिकांश बच्चे जो दुनिया में आते हैं उनमें बोलने की क्षमता होती है, लेकिन वो भाषा को अर्जित करते हैं, सीखते हैं, लर्न करते हैं। इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं लर्निंग अथवा अधिगम। किसी भी भाषा को सीखने के चार चरण होते हैं जिसे हम भाषा कौशल कहते हैं, लैंग्वेज स्किल्स कहते हैं। पहला है लिसनिंग, मतलब सुनना। सबसे पहले बच्चा सुनता है अपने माता-पिता से, अपने परिवेश से, अपने शिक्षकों से। उसके बाद जो दूसरा स्टेप है वह होता है स्पीकिंग, एस मतलब बोल, स्पीकिंग मतलब बोलना। पहले बच्चा सुनना सुनता है, फिर क्या है, बोलना सीखता है। सुन सुन के वह क्या है, बोलना सीख जाता है। इसके बाद जो थर्ड स्टेज है वह है तीसरा चरण क्या होता है, रीडिंग, पढ़ना सीखता है। उसके बाद क्या है, वह तीसरी स्थिति में वह क्या है, पढ़ना सीखता है और अंत में वह लिखना सीखता है। अब इन तीनों में आपको महारत हासिल करना है तो आप लोग बार-बार सुनते होंगे या पढ़ते होंगे कि एक अच्छा श्रोता ही एक अच्छा वक्ता हो सकता है। मतलब जो एक अच्छा श्रोता है उसमें अच्छा वक्ता बनने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं। इसी प्रकार जो एक पठ-, अच्छा जो पाठक होता है उसमें एक अच्छा लेखक बनने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं। जैसे आप मुंशी प्रेमचंद की जीवनी पढ़ेंगे तो उसमें आप पाएंगे कि उनको पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक था। उनके पत्नी शिवरानी देवी ने भी लिखा है प्रेमचंद घर में, और उनके बेटे ने भी लिखा है कलम का मजदूर, अमृत राय जी ने। तो मतलब जो अच्छा जो पाठक होता है उसमें एक अच्छा लेखक बनने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं। तो आजकल जैसे बच्चे बोलते हैं अपने माता पिता को भी, जैसे मेरे को भी कई स्टूडेंट बोलते हैं कि सर वीडियो डाल दो, लेक्चर डाल दो, या फिर मैंने यह काम नहीं करा, मैंने यह नहीं करी, या फिर मैंने यह काम नहीं करना है। और स्त्रीलिंग पुल्लिंग में भी बहुत सारी गलतियां होती हैं। तो इस टाइप की हिंदी को यदि आप अच्छी हिंदी समझते होंगे तो यह लेक्चर आपके लिए नहीं है। तो मेरा कहने का मकसद यह है कि आप अच्छी भाषा सुनें, अच्छी भाषा बोलें, अच्छी भाषा लिखें और पढ़ें। तो इसके लिए क्या करना है आपको, जैसे सुनने के अवसर कहाँ कहाँ पर मिलते हैं आपको। अच्छी हिंदी के लिए आपको अच्छी हिंदी सुनना भी जरूरी है। तो जैसे रेडियो है, ऑल इंडिया रेडियो जिसे हम आकाशवाणी कहते हैं, या फिर दूरदर्शन के जो समाचार वाचक होते हैं उनकी जो हिंदी है, जो ये सरकारी एजेंसियां हैं प्रसार भारती के अंतर्गत आती हैं, रेडियो और टेलीविज़न, दूरदर्शन और आकाशवाणी, तो इनके जो एंकर, इनका जो उच्चारण होता है, इनकी जो हिंदी होती है बहुत ही शुद्ध होती है। तो यहाँ पर आपको सुनने का मौका मिलता है। आज हमारे बीच कैसे कई ऐसे फिल्म स्टार्स भी हैं, मैं यहाँ पर किसी को महिमा मंडित नहीं करूँगा, नाम नहीं बताऊँगा, जिनकी हिंदी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। उनको आप सुनेंगे तो आपका मन करेगा सुनता ही जाऊँ। ऐसे अभी कई बड़े बड़े कवि हैं वर्तमान समय में जो ऐसे लाखों लाखों रुपए जो चार्ज करते हैं, लेकिन उनकी हिंदी बहुत ही धारा प्रवाह है, बहुत ही उत्कृष्ट वक्ता हैं, उनमें वाक पटुता है, बोलने की क्षमता है। वैसे ही हमारे कई समाचार वाचक प्राइवेट न्यूज़ चैनल्स में भी हैं जो बहुत ही अच्छी हिंदी बोलते हैं, तो वहाँ से सुनने का आपको मौका मिलता है। क्योंकि भाषा के लिए अच्छी भाषा के साथ साथ आपका उच्चारण भी शुद्ध होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो जहाँ पर भी आपको अच्छी हिंदी सुनने को मिलता है तो वह अवसर जाने ना दें और प्रयास करें कि आप बार बार उनको सुन पाएँ। इसके लिए अच्छा पाठक भी होना बहुत ज़रूरी है। तो हिंदी साहित्य की जो बहुत ही अच्छी किताबें हैं, कहानियाँ हैं, जैसे मुंशी प्रेमचंद की जो कहानियाँ हैं, या फिर धर्मवीर भारती का उपन्यास है गुनाहों का देवता, और मधुशाला है जिनको पढ़ने में बहुत ही अच्छा आपको आनंद आएगा। तो ऐसे बहुत सारे, जैसे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, बाण भट्ट की आत्मकथा, या फिर अनामदास का पोथा, तो एक से बढ़कर एक राइटर हैं हमारे पास। तो उनकी आप किताबों को जब आप पढ़ेंगे तब आपकी भाषा धीरे धीरे समृद्ध होती जाएगी। कुछ संस्कृत निष्ठ भाषा भी है, जैसे जयशंकर प्रसाद जी की जो भाषा है, तो इनकी भाषा क्या है, उत्कृष्ट हिंदी मानी जाती है। अज्ञेय जी हैं, तो हमारे प्राय सभी राइटर हैं, मैं कुछ चंद नाम ही गिनाया हूँ। हमारा हिंदी साहित्य बहुत ज़्यादा समृद्ध है। या फिर पंचतंत्र है, हितोपदेश की कहानियाँ हैं, इनको आप पढ़िए तो आपकी भाषा धीरे धीरे समृद्ध होती जाएगी। इसके बाद आपको बार बार शब्दकोश देखने की आवश्यकता है। प्रायः मैं देखता हूँ कि छात्र बिल्कुल भी शब्दकोश नहीं देखते, और मेरे भी जो लेक्चर्स होते हैं वो बोलते हैं कि सर सरल भाषा में समझाइए।
तो वास्तव में कोई भाषा सरल या कठिन नहीं होती है। आपका अप्रोच कहाँ तक है कि क्या आप बार बार डिक्शनरी देखते हैं, आपके मन में जिज्ञासा है, कुछ जानने की इच्छा है कि शब्द का अर्थ क्या होता है। जैसे मैं बोल दिया निर्निमेष, वह मुझे निर्निमेष देखता रहा यादृच्छिक रूप से। तो इस टाइप के जो शब्द हैं तो आपको डिक्शनरी देखना पड़ेगा, आपको हैबिट विकसित करनी पड़ेगी, हैबिट डेवलप करना पड़ेगा अपने अंदर, उसका विकास करना पड़ेगा। तो कोई अच्छा शब्दकोश है तो मैं यहाँ पर आपको लिंक दे दूंगा। मैं किसी ब्रांड को स्पॉन्सर नहीं करता हूँ, तो आप आपकी जो भी इच्छा हो आप खरीद सकते हैं। लेकिन जो स्तरीय जो शब्दकोश हैं हिंदी के, वो आपके पास अवश्य होना चाहिए और बार बार शब्दकोश देखने की आदत होनी चाहिए। मेरे लेक्चर में मैं बहुत ही सरल भाषा में शब्दों का प्रयोग करता हूँ, लेकिन आप लोगों को लगता है वह कठिन है, क्योंकि आप लोग शब्दकोश देखने की आदत आप लोगों में नहीं है। तो यदि आप लैंग्वेज में कमांड हासिल करना चाह रहे हैं, हिंदी में आप अच्छा अधिकार हासिल करना चाह रहे हैं, तो आपको शब्दकोश देखने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। क्योंकि भाषा जो है केवल संप्रेषण का माध्यम नहीं है। भाषा के माध्यम से हम केवल संप्रेषित ही नहीं करते अपनी भावनाओं को, बल्कि वह हमारे व्यक्तित्व को भी परिलक्षित करता है कि हमारे संस्कार कैसे हैं, हमारी कैसी भाषा है। हमारे हमारी भाषा से ही हमारे संस्कार पता चलते हैं और हम कितना पढ़े लिखे हैं यह पता चलता है। और व्याकरण की किताब भी आपके पास होनी ही चाहिए, क्योंकि भाषा यदि शरीर है तो व्याकरण उसकी आत्मा है। क्योंकि जो भाषा क्या है, भाषा अनुशासित होती है, व्याकरण के नियमों के अनुसार चलती है। तो व्याकरण का भी आपको अच्छा ज्ञान होना जरूरी है कि कहाँ पर छोटे ई की मात्रा लगाना है, की कहाँ पर बड़ी ई की मात्रा लगानी है, की। इसी प्रकार आपको शिरोरेखा खींचना भी बहुत ज़रूरी है जब आप हिंदी में लिखते हैं। इसके बाद जो आप वर्तनी है, वर्तनी मतलब स्पेलिंग के लिए आपको शब्दकोश बार बार देखना पड़ेगा कि कौन कौन सा शब्द संज्ञा है कि सर्वनाम है, उसकी वर्तनी कैसी है, कि वह विशेषण है, क्या है। इसके बाद जो लिखावट है, लिखावट ही लिखावट भी बहुत ही महत्वपूर्ण है हिंदी में। हिंदी में व्याकरणगत अशुद्धियाँ बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और हिंदी में आपकी लिखावट बहुत ही अच्छी होनी चाहिए और ऊपर शिरोरेखा भी जरूर खींचें। कुछ छात्र जैसे अंग्रेजी में ऊपर जो लाइन होता है उसे हम कहते हैं शिरोरेखा। कुछ छात्र ऐसे होते हैं जो अंग्रेजी की तरह हिंदी को लिखते हैं और शिरोरेखा नहीं खींचते हैं, ये बहुत ही गलत बात है, इससे आपके अंक भी कटते हैं। यदि आप बहुत आपकी हैंड राइटिंग बहुत ही अच्छी है तो आपको दूसरे छात्रों की तुलना में ज़्यादा अंक मिलेंगे हिंदी में। तो चाहे आप यूपीएससी मेंस की परीक्षा में एग्जाम दे रहे हो या फिर आप स्टेट गवर्नमेंट का पीएससी आप दे रहे हो या फिर आप कॉलेज में आप आंसर्स लिख रहे हो, तो आपकी लिखावट बहुत अच्छी होनी चाहिए। और ये सारी चीज़ें जन्मजात नहीं होती हैं, आप अपने प्रयास से अभ्यास के द्वारा इन बातों को जो मैं बता रहा हूँ आप सुधार सकते हैं।
अब हिंदी की अच्छी किताबें तो आपको पढ़नी है, साथ ही साथ आपको जो हिंदी के स्तरीय समाचार पत्र हैं उनका संपादकीय पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। अच्छी हिंदी के लिए आपको जो न्यूज़पेपर, जो समाचार पत्र हैं हिंदी के, जो राष्ट्रीय स्तर के समाचार पत्र हैं या फिर जो भी आपके क्षेत्र में जो स्तरीय समाचार पत्र हैं हिंदी के, उनके संपादकीय को पढ़ने की आप आदत जरूर डालें। संपादकीय पढ़ने से दो फायदा होगा आपको। एक तो आपकी भाषा समृद्ध होगी, परिष्कृत होगी, परिमार्जित होगी, और इसके साथ ही साथ आप जो समकालीन जो मुद्दे हैं, समसामयिक मुद्दे हैं, उनसे परिचित हो सकेंगे और विश्लेषण करने की क्षमता आप में विकसित होगी। तो आजकल जो UPSC एग्जाम वगैरह के जो पैटर्न है वह विश्लेषणात्मक प्रश्न उसमें आते हैं, तो आप उनका जवाब बहुत अच्छे से दे पाएंगे। तो इसलिए आपको न केवल हिंदी की अच्छी किताबों का अध्ययन करना है, बड़े बड़े राइटर की किताबों का अध्ययन करना है, और बल्कि पेपर के संपादकीय को भी पढ़ना होगा। और मैं केवल हिंदी भाषा भाषियों के लिए नहीं कर रहा हूँ, दूसरे भाषा भाषी भी जो हिंदी सीखना चाहते हैं या अपनी हिंदी इम्प्रूव करना चाहते हैं, उनके लिए भी ये मेरे सारे टिप्स बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होंगे। और आप जानते हैं कि जो लीडरशिप क्वालिटी के लिए आप एक अच्छा वक्ता होना बहुत ही ज़रूरी है। वैसे यदि आप पत्रकार बनना चाहते हैं, प्रिंट मीडिया अथवा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के क्षेत्र में काम करना चाह रहे हैं, तब भी आपकी भाषा बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। यदि आपकी भाषा बहुत अच्छी है, आप एक अच्छा वकील बनना चाहते हैं, एक अच्छा लीडर बनना चाहते हैं या जो कुछ भी बनना चाहते हैं, यदि आप में अच्छा कम्युनिकेशन स्किल है, अपनी बातों को संप्रेषित करने की बहुत ही अच्छी क्षमता विद्यमान है, यदि आप में अपनी बातों को दूसरे लोगों तक पहुंचाने की बहुत अच्छा क्षम, बहुत अच्छी क्षमता है, रोचक ढंग से अपनी बातों को दूसरे तक पहुंचा पाते हैं, चाहे लिख कर या फिर बोल कर। और ये जैसे यूट्यूब ही है, जैसे यूट्यूब में बहुत सारे आपको क्रिएटर्स मिलेंगे, एजुकेटर मिलेंगे, लेकिन सबकी अपनी अपनी भाषाई क्षमता है। तो आप देखेंगे जिनमें भाषा की बहुत अच्छी क्षमता है, जो अपने आप को बहुत अच्छे ढंग से अभिव्यक्त कर पाते हैं, एक्सप्रेस कर पाते हैं, वे प्रायः लोकप्रिय होते हैं किसी भी क्षेत्र में। तो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी बातें मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो यदि आप हिंदी साहित्य के छात्र हैं तो आप बहुत खुशकिस्मत हैं, अच्छी अच्छी किताबों का सानिध्य जीवन भर आपके साथ बना रहेगा। यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है भाषा के क्षेत्र में, वह भूमिका है शिक्षकों की और माता-पिता की, क्योंकि माता-पिता सबसे पहले भाषा का संस्कार बच्चों को देते हैं। तो माता-पिता भी घर में जो हिंदी का प्रयोग कर रहे हैं, जिनकी मातृभाषा हिंदी है, तो उनसे मेरी गुजारिश है कि आप अच्छी भाषा का प्रयोग करें, क्योंकि सबसे पहले बच्चा आपसे सीखता है। दूसरा, जो भाषा के जो शिक्षक हैं, भाषा के जो शिक्षक हैं, विशेष रूप से प्री प्राइमरी और प्राइमरी और उसके आगे चाहे कॉलेज या कहीं भी, तो आप हमेशा प्रयास करें कि बच्चों को प्रेरित करें कि वे अच्छी अच्छी किताबों का अध्ययन करें और जो व्याकरण पर शुरू से ही ध्यान दें, बचपन से ही, और लिखावट पर भी शुरू से ही ध्यान दें। तो धीरे धीरे आप पाएंगे कि हम एक ऐसे समाज का निर्माण कर पाएंगे जहां हिंदी बहुत ही परिष्कृत होगी, परिमार्जित होगी।
आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने जब सरस्वती पत्रिका का संपादन संभाला था 1903 ईस्वी में, तब उन्होंने खड़ी बोली हिंदी को परिष्कृत और परिमार्जित करने का बहुत ज़्यादा प्रयास किया। तो आज जो हमारी खड़ी बोली हिंदी है उसका बहुत ज़्यादा श्रेय आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी को जाता है, क्योंकि उन्होंने इसकी शुरुआत की थी। अब हमारा यह दायित्व है कि हमारे महान आचार्यों ने जो परिश्रम किया है, जो श्रम किया है, उसको आगे बढ़ाएं और आगे लेकर जाएं। तो ये मेरे कुछ टिप्स थे। एक बार संक्षेप में मैं आपको पुनः बता देता हूँ कि आप अच्छी हिंदी सुनें, चाहे रेडियो से या टेलीविज़न से या फिर जहाँ भी आपको मौका मिलता है। यह हो गया लिसनिंग। इसके बाद हो गया स्पीकिंग। अच्छी हिंदी बोलें जहाँ पर व्याकरणगत अशुद्धियाँ ना हो, आपका उच्चारण शुद्ध हो। इसके बाद आता है रीडिंग। तो आप लिखने का भी अभ्यास करें, क्योंकि UPSC यदि मेंस आप एग्जाम दे रहे हैं या फिर आप स्टेट पीसीएस का एग्जाम दे रहे हैं या फिर कॉलेजेस का एग्जाम दे रहे हैं, तो लिखने का अभ्यास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और राइटिंग, बोलना और लिखना। और राइटिंग में महत्वपूर्ण क्या है, राइटिंग लिखने के समय आपकी वर्तनीगत अशुद्धियाँ नहीं होनी चाहिए, स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए, सही ढंग से शिरोरेखा और विराम चिन्ह का प्रयोग आपको करना है। और इसके बाद आपको बार बार डिक्शनरी देखने की आदत होनी चाहिए। आपको बार बार डिक्शनरी देखना है, शब्दकोश देखना है, कठिन शब्द कठिन शब्दों का अर्थ देखना है। धीरे धीरे आप पाएंगे कि आपका जो शब्दकोश है अब धीरे धीरे उसका बढ़ता जाएगा, वर्ड पावर जो है आपका धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। इसी प्रकार आप एक बात और है कि आप पेपर जरूर पढ़ें रोज, विशेष रूप से संपादकीय, स्तरीय समाचार पत्रों के संपादकीय आप जरूर पढ़ें। इससे आपके विश्लेषण करने की क्षमता विकसित होगी। इसके साथ ही साथ आपकी भाषा अच्छी होगी, शुद्ध होगी। तो आज के लिए बस इतना है। तो निश्चित रूप से मेरा आज का ये एपिसोड आप लोगों को अच्छा लगा होगा और बाकी हमारी यह यात्रा अनवरत रूप से जारी रहेगी। यदि आज का मेरा एपिसोड अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और एक और महत्वपूर्ण बात, संघ लोक सेवा आयोग UPSC परीक्षा का जो हिंदी लिटरेचर ऑप्शनल है उसके लिए मैंने एक अलग अलग चैनल बनाया हुआ है, Hindi Channel UPSC. उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो वह चैनल पूरी तरह से UPSC के लिए डेडिकेटेड रहेगा, मेंस के लिए, तो आप उसे भी ज्वाइन करें। और उम्मीद करता हूं कि आप मेरे उस चैनल को भी उतना ही प्यार देंगे जितना आपने मेरे इस चैनल को दिया है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।